Hi guys, MM medicine knowledge channel में आपका स्वागत है। आज मैं आपको Nasal Paediatric Drops के बारे में बताऊंगा। जैसे कि आप देख रहे हैं, Nasal Paediatric Drops two combination से बना हुआ है। First xylometazoline hydrochloride 0.05% weight by volume और second Benzalkonium chloride 0.01% volume by volume से बना हुआ है। और ये दवाई जैसे कि आप देख सकते हैं एमस्टर लैब्स कंपनी द्वारा बनाया गया है और डॉक्टर मोरफन लिमिटेड कंपनी द्वारा मार्केटिंग किया गया है। और इस दवाई की कीमत चौवालीस रुपये बारह पैसे पर पीस है। So guys, nasal paediatric drops एक जेनरिक दवा है और इस दवाई का प्रयोग बच्चों में सर्दी जुकाम के कारण नाक बंद हो जाता है, जिससे सांस लेने में बच्चों को बहुत परेशानी होती है, तो इस ड्रॉप्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसके अलावा धूल मिट्टी के कारण जुकाम, नेज़ल साइनस, एलर्जी के कारण जुकाम और नाक में सूखापन है तो इस ड्रॉप्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। सो गाइस, अब मैं इसके साल्ट के बारे में बताऊंगा। Xylometazoline Hydrochloride साल्ट कैसे काम करता है। जाइलोमेटाजोलाइन एक टॉपिकल डिकंजेस्टेंट है जो नाक में रक्त वाहिनियों यानी शिरा और धमनियों को संकुचित करके नाक और साइनस के जाम से राहत दिलाता है। और Benzalkonium Chloride साल्ट कैसे काम करता है? Benzalkonium Chloride दवाओं की सुरक्षा के लिए इस्तेमाल किया जाता है। सो गाइस, वैसे तो इस दवाई के कोई साइड इफ़ेक्ट्स देखने को नहीं मिलते, लेकिन किसी किसी को कुछ साइड इफ़ेक्ट्स देखने को मिल सकते हैं, जैसे कि नाक का लालपन, नाक में जलन, उबकाई और सिर दर्द हो सकते हैं। यदि इस प्रकार कोई भी समस्या हो तो अपने डॉक्टर को बताएं। सो गाइस, इस दवाई को देने से पहले सावधानियाँ बरतनी चाहिए। ये दवाई सिर्फ नाक के लिए है और ध्यान रहे ये दवाई कान और आँखों में ना डालें। इस दवाई को बच्चों के हाथ से दूर रखें और इस दवाई को ठंडी और अंधेरी जगह में रखें। सो गाइस, डोज के बारे में बात करें तो ये ड्रॉप्स एक साल से ग्यारह साल तक के बच्चों को दे सकते हैं और एक साल से छोटे बच्चों को नहीं देना, और एडल्ट पेशेंट को भी इस दवाई को ना दे। एडल्ट पेशेंट के लिए हैवी डोज वाला ड्रॉप्स आता है और ये ड्रॉप्स बच्चों को लेटाकर दो बूंद दिन में तीन बार दे सकते हैं। सो गाइस, आपको इन्फॉर्मेशन कैसा लगा? अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकन दबा दीजिए। धन्यवाद।